नमस्कार दोस्तों, आज हमारे साथ Mahima shrimali हैं, जिनका कि RJS में सिलेक्शन हुआ है और आप नाथद्वारा से बिलोंग करती हैं। महिमा, कार्यक्रम में स्वागत है आपका।
Thank you so much. Thank you.
और हम Akashvani की तरफ से आपको ढेरों शुभकामनाएँ।
Thank you so much. It's my pleasure to be here. Thank you for having me.
Mahima, ये बड़ी उपलब्धि है अपने आप में, और आपने कितने अटेम्प्ट्स दिए, कैसे आपका सिलेक्शन हुआ, शुरुआती थोड़ा इसके बारे में चर्चा करें।
अ, जब मेरी कॉलेज में लॉ की स्टडीज़ चल रही थी तभी मुझे पता चला कि there is a exam, entrance exam, जिसके थ्रू आप जुडिशरी क्रैक करके आप डायस पे बैठ सकते हैं। एंड uh, मैं इसको एक जॉब नहीं मानती, मेरा ये मानना है कि ये इनडायरेक्ट अ सोशल सर्विस है कि आप कोई भी सोशल कॉज है या कोई भी कॉज है उसे आप कोई एडवोकेट उसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आप उसमें जस्टिस सर्व कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने RJS को चुना कि it one of the most prominent way to dispatch the justice in the society. और this is my second attempt. First attempt मैंने 2018 में जब नोटिफिकेशन आया था, जिसका एग्ज़ाम मार्च 2019 में हुआ था, वो मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था। And I couldn't make it to the interview at that time, and this is my second attempt, and with God, God's grace and everybody's blessing I am all here. Thank you.
Mahima, बचपन के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे। RJS का जो आपका प्रक्रिया है सिलेक्शन की, इस पे और भी बात करेंगे आपसे। कौन आपके प्रेरणा स्रोत रहे और क्या आपकी प्राथमिकताएँ होंगी। हालाँकि अभी शुरुआत है इन सब चीज़ों के बारे में, लेकिन एक सपना या एक खाका तो आपके दिमाग में होगा ही। पहले मैं थोड़ा सा आपके, आपको बचपन की तरफ लेके चलता हूँ।
जी।
कैसे गुजरा, कहाँ गुजरा और जो आपकी शिक्षा दीक्षा है वो कहाँ तक कैसे हुई, थोड़ा बताएँ।
मैं I was born and brought up in Nathdwara, जिसे श्रीनाथ जी के नाम से भी बहुत फेमस है। और मैं अपने आप को बहुत ब्लेस्ड और फॉर्चुनेट समझती हूँ कि मैं बॉर्न भी नाथद्वारा में हुई, मैं रही भी वहाँ पर, और श्रीनाथ जी की ही कृपा है कि आज मैं यहाँ पर हूँ। It's I am so fortunate enough. मेरा स्कूलिंग टिल ट्वेल्थ नाथद्वारा तक ही हुआ। नाथद्वारा में श्रीजी पब्लिक स्कूल में मेरा नर्सरी से ट्वेल्थ तक मैं वहीं पर रही। इलेवन ट्वेल्थ में मैंने साइंस एंड मैथमेटिक्स लिया। And I genuinely want to thank each and every teacher and faculty member जिन्होंने मुझे मोटिवेट uh, किया। स्कूल में ही हम लोग को इतना एनकरेज किया कि आप लोग कुछ कर सकते हैं। जैसे बोलते हैं कि पूत के पाँव पालने में दिख जाते हैं, या फिर आप बचपन से किसी चीज़ को नरिश करेंगे कोई सीड को, तो डेफिनेटली वो एक अच्छा प्लांट बनेगा ही।
तो स्कूल ने मेरा बहुत, नाथद्वारा में ही मेरी स्कूलिंग हुई तो स्कूल में सब लोग ने बहुत मोटिवेट किया, एनकरेज किया। तो आफ्टर ट्वेल्थ मैंने ट्वेल्थ तक वहाँ कंप्लीट करने के बाद मैंने लॉ लेने का डिसीज़न लिया।
क्योंकि आपने ट्वेल्थ के बाद में डिसीज़न लिया है एक तरह से कहें तो ट्वेल्थ में हम्म, जो आपने मैथ्स लिया और साइंस स्ट्रीम चुनी थी, ये एकदम से लॉ की तरफ़ जाना और उसमें भी इतनी अच्छी उपलब्धियाँ हासिल करना, ये थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी है।
जी।
हर स्टूडेंट इससे निकलता है, हर स्टूडेंट के जीवन में ये फ़ेज़ आता है। उसके बारे में थोड़ा हमारे जो सुनने वाले हैं उनको बताएँ कि इस फ़ेज़ से कैसे आपने अपने आप को बाहर करके सही रास्ता चुना।
जी जब मैं इलेवेंथ में थी तभी मैं लॉ की तरफ थोड़ी इंक्लाइंड थी कि मुझे लॉ लेना ही है। मेरे ग्रैंडफादर थे वो राजसमंद, पूरे राजस्थान के एक बहुत प्रोमिनेंट एडवोकेट थे, मिस्टर कन्हैयालाल जी shrimali. तो बचपन से मैंने उनको ऑब्जर्व किया कि how responsible person he is, how independent as an advocate, the amount of satisfaction he received after representing his clients in the court. तो लॉ मुझे उनको देखकर बहुत अट्रैक्ट किया कि मुझे लॉ लेना है। And as I have mention, मैं नाथद्वारा से हूँ और उस टाइम वहाँ पर स्कूल में इतने ऑप्शंस नहीं हुए थे, या तो साइंस मैथमेटिक्स था या कॉमर्स था।
हम्म। जी।
तो समवेयर I felt कि साइंस और मैथमेटिक्स से आपकी लॉजिकल रीजनिंग बहुत अच्छी होती है, आप रीजंस डेवलप कर पाते हैं, लॉजिक डेवलप कर पाते हैं। तो इन दोनों ऑप्शंस में से मुझे बेटर लगा कि मैं साइंस के लिए जाऊं, जो मेरे लॉन्ग टर्म के लिए हेल्पफुल रहेगा, इसलिए मैंने साइंस लिया।
तो कह सकते हैं कि फाउंडेशन कहीं ना कहीं वो लॉजिकल जो रीजनिंग डेवलप होना चाहिए वो आपने ट्वेल्थ साइंस के थ्रू डेवलप करने की कोशिश की।
हाँ, साइंस के थ्रू। जी जी।
और कब ये तय कर लिया कि मुझे अब पूरी तरह लीगल जो पाथ है इसी को अडॉप्ट करना है और इसमें विशेषज्ञताएँ हासिल करनी है?
जब ट्वेल्थ कंप्लीट हो गई और जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ही था कि मुझे लॉ के फील्ड में ही जाना है। जब ट्वेल्थ कंप्लीट हो गई और मैंने कोचिंग ली, कॉमन लॉ एंट्रेंस एग्ज़ाम की, क्लैट की तैयारी करी, but I couldn't succeed at that time कि मेरा क्लैट में नहीं हुआ। सो, मैं यहाँ पर यही बताना चाहूँगी कि अगर आपका नहीं हुआ उस एग्ज़ाम में, it doesn't mean कि आप सब कुछ हार गए या फिर आपने एक एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं क्लियर किया तो आपके लिए डोर्स बंद हो गए, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा फिर गवर्नमेंट लॉ कॉलेज बॉम्बे में एडमिशन हुआ एंड uh, मुझे इस चीज़ पे बहुत प्राउड होता है कि मैं गवर्नमेंट लॉ कॉलेज बॉम्बे की स्टूडेंट हूँ। वो एशिया की सबसे ओल्डेस्ट लॉ कॉलेज है एंड uh, हमारे चीफ जस्टिस हैं, दूसरे फ्रीडम फाइटर्स है या प्रेसिडेंट भी हमारे कई है, वो उस कॉलेज से निकले हुए हैं। तो जब मैं उस कॉलेज में गई, वहाँ का इन्वायरमेंट देखा, वहाँ एटमॉस्फेयर देखा, तो अपने आप आपको हो गया कि नहीं, I have chosen the right decision और मेरे को लॉ ही करना है और मैं बिल्कुल राइट पाथ में आई हूँ।
तो आप जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई नहीं कर पाई और उसके बाद आज हमारे सामने बैठी हैं एक RJS में चयनित उम्मीदवार के रूप में ये छोटी बात नहीं है और ये मैसेज है साफ साफ कि अगर आपके इरादे पक्के हों तो आप इस तरह की कोई एक आध जो असफलता है ये कई बार आपके लिए सफलता की सीढ़ी भी बन सकती।
जी। जी जी बिल्कुल सर, बिल्कुल।
अब आते हैं तैयारी पे।
जी।
किस तरह से एग्ज़ाम कितना डिफ़िकल्ट है और किस तरह से तैयारी की रणनीति आपने?
सर ऑफ कोर्स राजस्थान पूरे स्टेट का जुडिशरी का पेपर है तो डिफ़िकल्ट है and to be honest as compare to other states Rajasthan का थोड़ा डिफ़िकल्ट है क्योंकि यहाँ पर प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम और मेंस दोनों के अंदर language plays a very important role. Hindi का भी अलग से पेपर होता है और इंग्लिश का भी अलग से पेपर होता है। विथ टाइम जैसे मुझे खुद को भी लग रहा है, अभी मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि जितना हो सके मैं हिंदी का यूज़ करूँ, क्योंकि हम धीरे धीरे लैंग्वेजेस को भूल रहे हैं।
हम्म।
हमारी इंग्लिश वॉकेब बहुत अच्छी हो रही है, लेकिन हम ग्रामर देखें तो वो धीरे धीरे जाती जा रही है। आजकल हम लोग लिंगोज में, लिंगोज फैशन अपनाने लग गए हैं।
नहीं। महिमा, मुझे लगता है भाषा विशेषज्ञ के रूप में बात कर रही हैं। चलिए, अच्छी चुनौतियाँ जो आपने बताई सही बिंदु हैं। तो भाषाओं पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है सर, बहुत।
दोनों भाषाएँ, हिंदी भी और अंग्रेज़ी भी।
जी।
तो हिंदी तो हमारे लिए चुनौती नहीं होगी या ये भी चुनौती के रूप में आ रहा है आप लोगों के सामने?
सर हिंदी ज़्यादा चुनौती के रूप में है क्योंकि ट्वेल्थ तक आपकी हिंदी रहती है एंड टेंथ तक स्पेशली ग्रामर रहती है।
क्यों?
तो उसके बाद कॉलेज जाओ तो आपका बिल्कुल हिंदी लैंग्वेज आपका टच छूट जाता है। एंड RJS के अंदर प्रिलिमिनरी के अंदर संज्ञा, सर्वनाम, पर्यायवाची, विलोम, एक शब्द, तो समास, संधि सब कुछ आता है।
समास, संधि सब आता है। और ये सारी परीक्षा आपको पुनः जो है वो व्याकरण की किताबें खरीदने को मजबूर करती हैं।
वाप बिल्कुल। और मेंस में भी पूरा निबंध लेखन का पेपर होता है पचास नंबर का, तो उसमें आपकी मात्राएं हो गई, वो सब वापस से आपको हिंदी बचपन में ले जा लेते हैं कि वापस हिंदी इंग्लिश आपको सीखनी पड़ रही है।
हाँ हाँ। अच्छा, मैं देख रहा हूँ कि बातचीत में अंग्रेज़ी काफ़ी फ्लुएंटली आप यूज़ कर रही हैं बीच बीच में। क्या ये आपने तैयारी करके फोकस करके ये अर्जित की है फ्लुएंसी या ये बाय चांस?
जी। जैसे कॉलेज मैंने आपको बताया, वहाँ पर बॉम्बे में आपको कॉलेज के अंदर सब लोग इंग्लिश में ही बात करते, तो धीरे धीरे आपको भी उनको देखकर लगता है कि हमें भी ये चीज़ आनी चाहिए, फ्लुएंसी इतनी होनी चाहिए, तो ऑटोमेटिकली के
हम्म हम्म। क्योंकि हम जैसे आपसे मैं बात कर रहा हूँ, आप नाथ द्वारा जो है बैकग्राउंड है, अंग्रेज़ी स्पीकिंग मुझे तो लगता है उदयपुर में ही प्रॉब्लम है, नाथ द्वारा की तो बात छोड़े।
जी।
ये स्किल डेवलप करने के लिए भी क्या कुछ आ, करना पड़ता है या बातचीत से हो जाता है?
मुझे लगता है अगर सब लोग अपने जितने भी सराउंडिंग से उनसे धीरे धीरे इंग्लिश में या इंग्लिश या हिंदी कोई भी लैंग्वेज हो मिक्स करके भी अगर आप तैयारी करें, आप खुद भी बोले और सामने वाले से भी बोले तो ऑटोमेटिकली आपकी वो फ्लो के अंदर आ जाएगी।
मिक्स कर लो थोड़ा।
मुझे नहीं लगता कोई स्पेशल कोर्स लेने की ज़रूरत रहती है।
चलिए महिमा, आपने बताया कि दोनों भाषाएँ ज़रूरी हैं, उन पर अधिकार ज़रूरी है और उनकी इन डेप्थ ग्रामेटिकल जो स्ट्रक्चर है उसकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
लीगल जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी तैयारी के लिए क्या खास करना पड़ता है?
जी। लॉ के अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी एट सब्जेक्ट्स हैं और राजस्थान के पर्टिकुलर लोकल लॉज भी हैं। पहले थोड़ा सिलेबस ज़्यादा था, लेकिन अब बहुत कम लॉज हो गए हैं। लेकिन जैसे लॉज कम हुए उसी तरह से उनकी डेप्थ में अब क्वेश्चंस पूछने लग गए हैं। आपको पूरी बेयर एक्ट्स है वो अच्छे से याद होनी चाहिए एंड अब जो पेपर का पैटर्न है वो सिर्फ बेयर एक्ट या थ्योरेटिकल नॉलेज तक नहीं रह गया है, आपको प्रैक्टिकली इन डेप्थ में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपको सब्जेक्ट पे अच्छी कमांड होना बहुत ज़रूरी है। वो इवन अ माइनर सब्जेक्ट हो या मेजर लॉ का सब्जेक्ट हो, आपकी कमांड होना बहुत ज़रूरी है।
कौन कौन से सब्जेक्ट्स जो थे वो आपके लिए डिफ़िकल्ट लग रहे थे आपको? कौन से लीगल एस्पेक्ट से पूछ रहा हूँ?
लीगली मुझे सिविल प्रोसीजर कोड जो कि सबसे लेंदी है सीपीसी, वो बहुत डिफ़िकल्ट लगता है।
सीपीसी। हम्म।
उसमें ऑर्डर रूल्स और ऐसा है तो वो थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है। बट विथ टाइम जब आप पढ़ते हैं और आपको समझ आने लग जाता है तो अपने आप वो आसान हो जाता है। But you have to give that much of time and effort कि वो आपको अच्छा लगने लग जाए।
कुछ अपडेट भी होते रहते होंगे जो आप तैयारी करते हैं उस दौरान भी अपडेशन एक कंटिन्यू प्रोसेस है, उससे अपने आप को बिल्कुल लगातार संपर्क में रखने के लिए क्या करना पड़ता है?
जी जी। uh, सर आपको न्यूज़पेपर बहुत ज़रूरी है कि आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं एंड अगर आप लॉ के फील्ड में हैं तो there are several website like live law करके है, लॉक्टोपस है, तो आप कंटिन्यूसली उनके टच में रहना आपको ज़रूरी है क्योंकि मेंस में भी ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर मेंस में नहीं तो इंटरव्यू में आपसे बोर्ड से पूछ सकते हैं कि रिसेंटली ये केस लॉ आया है तो इसमें क्या हुआ है। तो you must be updated about everything that's happening around you. आपके जो भी सराउंडिंग है, लॉ ही नहीं आपको आजू बाजू भी जो हो रहा है उन सब के बारे में आपको ध्यान में रहना चाहिए।
तो इस बार आप एक्सपेक्ट कर रही थी कि रिजल्ट पॉजिटिव रहेगा, चयन हो जाएगा, या थोड़ी शंका थी पहले से?
नहीं सर, इस बार मैं श्योर थी कि हो जाएगा।
हम्म हम्म। क्या थ्रेशोल्ड, क्या सीमा है जिसको लांग करके ये विश्वास अर्जित किया जा सकता है जो आप कह रही कि मैं श्योर थी इस बार?
uh, मुझे लगा कि जब आप खुद पेपर्स देते हैं, जैसे मॉक इंटरव्यूज़, मॉक प्रिलिमिनरी के टेस्ट सीरीज़, ये सब देते हैं, तो आप खुद को इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हैं, आप इवेल्युएट कर सकते हैं कि मैं कहाँ स्टैंड कर रही हूँ। आजकल कोचिंग सेंटर्स हो गई या ऑनलाइन भी इतनी फैसिलिटीज़ हो गई है जो आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ देने के बाद बताती है कि जितने भी एस्पिरेंट्स जो टेस्ट दे रहे हैं उसमें आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, तो उससे आपको एक हेल्दी कंपटीशन होता है कि आज मैं यहाँ हूँ तो मुझे और बेटर करना है। तो मुझे लगा जो टेस्ट सीरीज़ और वो थे उससे मुझे थोड़ी क्लैरिटी मिली।
कोचिंग का कितना कंट्रीब्यूशन है आपको मॉडिफाई करने में?
सर इनिशियली कोचिंग से ही आपको पता चलता है द वे आपको कैसे पढ़ना है, वो आपको कोचिंग से ही समझने को मिलेगा। मेरे पर्सनल केस में बहुत सारे लोग हैं वो बिना कोचिंग भी क्रैक कर सकते हैं and I am really hats off to them, लेकिन मेरे पर्टिकुलर केस के अंदर आई थिंक कोचिंग से आपको पता चला कि कैसे वे चुनना है।
कभी कभी जब ये तैयारियाँ हम करते हैं तो कभी कभी डाउन भी फील करते हैं। उस टाइम महिमा अपने आप को कैसे री एनर्जाइज या कैसे वापस उठाती थी?
uh, सर इन एग्ज़ाम्स का जो मुझे लगता है कोई टेंटेटिव टाइम टेबल नहीं है कि कब नोटिफिकेशन आएगा, कब प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम होएगा, और बीच में जैसे आपको पता है ट्वेंटी ट्वेंटी में कोविड भी हिट कर गया, तो उस टाइम कई बार मेरे दिमाग में आया कि इसको स्किप कर दें क्योंकि कोई डेट भी नहीं है और ऐसे, बट यहाँ पर मेरी family has plays a very important role.
हम्म हम्म।
उनका हमेशा से सपोर्ट रहा कि नहीं अपन ने सोचा है, अपन कर सकते हैं, these are just the obstacles.
हम्म
मेरे फादर है वो मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। मैं कोई एग्ज़ाम देने जाती हूँ उससे पहले ही वर लाइक कि अपना तो हो जाएगा, you don't have to worry.
हम्म।
मेरे अंकल हुए तो ही नेवर let me कि नहीं पढ़ना है, तो उसकी वजह से बहुत।
फाइनल जो सवाल है वो ये है कि Mahima shrimali अब चयनित होकर के RJS तो बन गई।
जी। जी।
अब जुडिशरी में जिस तरह की चुनौतियाँ हैं उसमें क्या कोई सपना है क्या? क्या उपलब्धि हासिल करना चाहती?
मेरा ये है कि जैसे अभी भी हम न्यूज़पेपर देखते हैं तो हर दिन कुछ ना आपको न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ मिली जाएगी कि किसी लड़की के साथ कुछ गलत हो रहा है या कुछ भी आपको रिलेटेड टू वुमेन के राइट्स का वायलेशन हो रहा है, उस पर कुछ ना कुछ न्यूज़ मिल जाएगी।
जी।
तो मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं मेरी सीमाओं में रहकर मेरी जो पावर्स है उनका यूज़ करके जितना हो सके उतना वुमेन को एजुकेट कराऊं कि लीगल अवेयरनेस के बारे में जाने। They should be aware कि हमारे राइट्स क्या हैं, हमारी बाउंड्रीज़ क्या है, किसी और की क्या बाउंड्रीज़ है, क्योंकि people are not much aware about कि उनके क्या राइट्स है। उन्हें पता ही नहीं है आज भी कि ये गलत है या नहीं है, they are in dicey. तो मैं डेफिनेटली चाहूँगी जितना मेरे से हो पाए।
महिमा आपकी अट्ठाईसवीं रैंक है RJS का जो ये एग्ज़ाम है, ये छोटी उपलब्धि नहीं है अपने आप में। जो सुन रहे हैं आपको बहुत से नए युवा जो न्यायिक क्षेत्र में जाना चाहते हैं या अन्य सर्विसेज में भी जाना चाहते हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
First of all thank you so much आपने बोला। एंड यंगस्टर्स को मैं यही बोलना चाहूँगी कि मैं आप सब में से ही एक हूँ। मैं नाथद्वारा से ही थी और नाथद्वारा से ही हूँ, मैं वहीं से बिलोंग करती हूँ। मैं आप सब में से ही एक हूँ और अगर मैं कर सकती हूँ तो फिर आप भी कर सकते हैं। कुछ भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती, बस we what require is your dedication and your hard work. अगर आप रेगुलर हैं और आप डेडिकेटेड हैं तो आप जो भी सोचेंगे वो डेफिनेटली आप अचीव कर सकते हैं।
कुछ भी असंभव नहीं है तैयारी के साथ। चलिए महिमा, ये जो आपका सपना है ये पूरा हो, और अगर आपका सपना पूरा होगा तो इस देश का भी सपना पूरा होगा कि हम एक न्यायपूर्ण तंत्र में सांस ले सकें।
जी।
आज बहुत सी चुनौतियाँ न्यायिक जो क्षेत्र है इसके सामने हैं, और आप जैसे जो चयनित सितारे हैं कई बार आशा की लो जगाते हैं। आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you, thank you so much sir.